तो कि अए आज आज आप लोगों के लिए गर्मी वेक्स लेकर आई हूं बहुत ही अच्छा है बहुत टिकाऊ है और बहुत अच्छा है ये देखें डिकल ही अभी तुक्स है अभी की साम्मेर खोल के दिखाऊंगी और ये और ये कूल वाला आपके पाहदर हो चाले हैं पोरे हार्ध करना ही पढ़ रहा है यदिन ऑग रिक है रहे दो कि पिए आपके पाहयद ंद्सी और तुक्ड बाग जाके समनी आप प्ति understand आपको करके दिखाऊंगे इसके बार में और यह अगया है और यह पूल वाला सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे यह बिल्कुल ही सील पैक है यह अभी मैं खोल कर आप लोगों के दिखाऊंगी यह देखिए चोकलेट का वैक्स हाँ बहुत ही अच्चा है यह बहुत अच्छा है शील पैक है और बहुत अच्छा है चोकले रख अब देखना में इस में आपको एक ही चमच हमें निकालना है यह अमने निकाल लिए है देखिए यहां पर्णर में हमेरो दो यहां पहलगे टिंदे इन चनली आजिया। वास्टिक पमझ नजाएग को यह पना है। एक से दो मिनिट में यह गरम हो जाएगा ऋधी जब तक यह गरम होगा उसके बार मैं आहतों है एक जो भी पढ़ाआर भी लगा लेना हैं ये हमने टेलिवीन पटई लगा लिये हैं इसके बार आपको अच्छे से मिला लेना है जिसरे हमारा व्क्स अच्छे से हो जाए और उसके बाद हम लोग यह पटिया मैंने दो ले लिए हैं अब मैं इसको क्या करूंगे आपको वैक्स कि नीचे की सैट को आपको करना है यह देखिए बहुत ही अच्छा वैक्स है और बहुत आराम से हो जाएगा और विल्कुल फास्ट भी होता है इसको आपको नीचे की सैट को दबाना है टाइट करके और अंगलियों से स्कूर्से भी कर लेना है और एक जटके में आपको पूरे हातों में आपको ऐसी ही लगा लेना है यह देखिए अब इसको उपर की साइट से कर ले रही हूं जहां पर पर आपका वैक्स लग रहा है इसको आपको अच्छे से कर लेना है और फिर उसके बाद हाथ को आपको गूव लेना है उसके बाद इसको ऐसे करना है यह जान देखिए कि जहां आपका बालो का रूख होगा आप उसी सेट को वैक्स को कर सकते हो और जैसे हमारा रेक्स लगए तो आपको आदा फोल्ड कर लेना है अब मैं इसको इसके बाद अंग्लियों में कर ले रही हूं यहां पर जैसे आपने अंग्लियों में भी पहना इसको भी आप निकाल लेगी यह निकाल लिया है यह देखिए अब हमारा एक आपका व्यास हो गया है आप जैसे आपको यहां लग रहा है तो इसमें भी आप लगा सकते हूं और जहां पर भी आपका थोड़ा भी व्यास लग रहा है उसको भी आप इसी से हटाईए और इसमें लगाना आप महीं होना यह बिल्कुल काला हो जाता है इसमें लगाना ही पढ़ता है इसको ऐसे करके कोनी को हतेली से दबाल लेजिए और उसके बाद इसको ऐसे खलीजिए यह हमारा एक हाथ कंप्लीट हो गया है अब इमें दूसरे हाथ का हैंड का करके दिखा रहे हो आपको और इसमें भी आपको टेलिगम बॉडर लगा देना है अब यह देखिए हम उसमें दूसरे हाथ में तो हम सेम ऐसी ही करेंगे बहुत ही जल्दी फरालेक्स हो जाता है अब इस हाथ को ऐसे मोल लीजा है और उसके बाड़ आप लगाए इस में भी आपकोड़ा है इस पट्टी को बिल्कुल अच्छे से जब तक यह चिपप ना चाहे जब तक आप इसको खिसते रहना है दबाते इसको उसके बाद एक जट्के में आपको खिचना ऐसे निए कि धीरे धीरे नगी खिचना है यह देखे आप इसके बाद आप उपर का हिसी में आप पूरा आपको लगना चाहे हैं और उसके बाद यह कोंडी में दिरूरी आपको लगाना है यह च्छेशक लिए को खिया है इसको बबात दूरी है को बिल्कुलारे ने दूल ने भीक्टिया आपको लाड़ाना है इसका को और इसको अतेगियों से दबार लेना है और उसके बाद हम अम्लियों में भी लाएंगे यह हमारा वैक्स हो गया है आप घर बैठे बैठे भी आप आराम से अपना वैक्स कर सकते हो आपको पालर जाने की भी जरूतनी पड़ेगी और जैसे आप लोगों का पालर बहुत ही जादा दूर है आप घर बैठे भी आप वैक्स कर सकते हो पांस विनट पर दोनों ही हातों को वैक्स अच्छे से कर लोगे और उसके बाद हमें क्या करना है जैसे हममारा वैक्स हो गया झालर बाद है आपको वैक्स अच्छे से कर दो दो हाँ पालर बाद ही हाँ